तो नगर निगम चुनावों का बिगुल बज चुका है और अब बीजेपी और कांग्रेस आमने सामने हैं। इस मौके पर कांग्रेस पार्टी की क्या कुछ तैयारियां हैं, इसको लेकर प्रदेश कांग्रेस कांग्रेस कमेटी के महासचिव Maheshwar Chauhan ने Janta TV से खास बातचीत की और बीजेपी पर जमकर निशाना भी साधा। देखिए।
प्रदेश में नगर निगम के चुनावों का बिगुल बज चुका है और कांग्रेस और भाजपा की तरफ से जो है वो प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी गई है। नॉमिनेशन फाइल करने का आज अंतिम दिन है और प्रत्याशी जो है वो अपना नॉमिनेशन फाइल कर रहे हैं। कांग्रेस की तरफ से क्या कुछ तैयारी इन चुनावों के लिए की गई है, मेरे साथ हैं पीसीसी के महासचिव जो हैं वो Maheshwar Chauhan जी हैं, उनसे जानेंगे कि क्या कांग्रेस की तरफ से तैयारी है और किस तरह से उन्होंने वोटरों को लुभाने के प्रयास जो हैं ये कर रहे हैं। सर, सबसे पहले Janta TV में स्वागत है। चौहान साहब, मैं जानना ये चाह रहा हूँ कि कांग्रेस की तरफ से क्या कुछ तैयारियां की गई हैं इस चुनाव के लिए।
धन्यवाद। ये कांग्रेस की जो नगर निगम की चुनावी की तैयारियां हैं वो पूरी तरह से हम लोग तैयार हैं और कांग्रेस पार्टी पिछले कई वर्षों से जो है पालमपुर के अंदर काम कर रही है और हमारे ही विधायक यहाँ पर काबिज हैं, तो तैयारियां तो भारतीय जनता पार्टी को करनी है जो कि गुटों में बंटी है और असंतोष पूरी पार्टी के अंदर फैला हुआ है। आपने देखा होगा कि कल भी भारतीय जनता पार्टी के पूर्व जो मंडल के अध्यक्ष थे उन्होंने जो है पब्लिक डोमेन में आकर प्रेस के माध्यम से अपना असंतोष जाहिर किया है। तो निश्चित तौर पर हमारी तैयारियां तो सुदृढ़ हैं ही, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से असंतोष है पार्टी के अंदर वो अब सड़क पे आए।
तो चौहान साहब, इसमें एक अहम बात ये होती है कि चाहे बीजेपी में तो असंतोष खुल के सामने आया है, कांग्रेस पार्टी में भी जब टिकट बंटवारा होता है, इस तरह से टिकट दिए जाते हैं, बहुत से लोग होते हैं जिनकी आशाएं होती हैं कि हमें टिकट मिलेगा,
नहीं, लेकिन देखिए कल आप, आप कल भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कांग्रेस पार्टी की तरफ से हुई थी जिसमें हमारे विधायक, युवा विधायक आशीष बुटेल जी और पूर्व में यहाँ के विधायक और विधानसभा के स्पीकर है बृज बिहारी लाल बुटेल जी और हम सब लोग मौजूद थे। हमारे पंद्रह के पंद्रह प्रत्याशी जो है यहाँ पर एक साथ मौजूद थे और किसी भी तरह का संतोष जो है पार्टी के अंदर नहीं है।
कहीं ना कहीं उन लोगों में जो जो, जो असंतुष्ट होते हैं उनके मन में टीस रह जाती है, तो कहीं ना कहीं अंदर खाते तो नहीं, उनको कैसे मैनेज किया जाता है?
पालमपुर के अंदर कांग्रेस एकजुट है और पूरी एकजुटता से चुनाव लड़ा जाएगा और हाल हाल में यहाँ पर जो है कांग्रेस पार्टी की जीत को सुनिश्चित करेंगे हम लोग मिलकर।
भाजपा की तरफ से एक आरोप लगाया जाता है कि पालमपुर में जो नगर परिषद थी वो सबसे छोटी नगर परिषद थी और आज दिन तक, आज़ादी के बाद से आज दिन तक जो है वो इसको एक इंच नहीं बढ़ाया गया, नगर निगम भाजपा ने बनाया, तो लोग जो हैं वो कांग्रेस को वोट क्यों दें?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के पास आज कोई मुद्दा नहीं है। ये क्यों नहीं महंगाई की बात करते? आज से पहले तो उनके नेता जब दो रुपये पेट्रोल का दाम बढ़ता था, एक रुपये दाल का दाम बढ़ता था, तो कपड़े उतार कर भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय से लेकर प्रादेशिक स्तर के नेता जो है आंदोलन करते थे। आज क्यों नहीं बताते कि महंगाई चरम सीमा पर है? क्यों नहीं बता रहे कि सिलेंडर कितने रुपए का हो गया है? भारतीय जनता पार्टी तो उसका हमेशा राजनीतिकरण करती रही, लेकिन आशीष बुटेल जी ने जो कदम उठाया है और जो मसला उठाया है ये बहुत ज्वलंत है और बहुत सही बात इन्होंने उठाई है कि जितने भी नगर निगम Himachal Pradesh के अंदर है वो सारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे, और इतिहास में पहला ये नगर निगम है जो कि जिला मुख्यालय पे नहीं होगा। तो इस दिशा में सरकार को कदम उठाना चाहिए और कांग्रेस निरंतर इसके लिए प्रयासरत रहेगी।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सर बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ जो है वो MaheshwarChauhan जी थे। इन्होंने साफ कहा है कि ये जो नगर निगम बनी है वो उपमंडल स्तर पे बनी है और जब भी कांग्रेस के पूरे प्रयास रहेंगे, जब भी कांग्रेस की सरकार आएगी तो इसको जिला जो है वो जरूर बनाया जाएगा। Janta TV के लिए पालमपुर से अनूप धीमान।